Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले shyam century ferrous के बारे में। ये रिक्वेस्टेड वीडियो है तो डिमांड पे ये वीडियो बना रहा हूँ व्यूअर के, और काफ़ी महीनों से वो चैनल से जुड़े हुए हैं और उनकी रिक्वेस्ट पर ये वीडियो बना रहा हूँ। और ये कंपनी के बारे में बता देता हूँ, सबसे पहले इसका वेबसाइट दिखा देता हूँ, उसके बाद हम इसके फंडामेंटल और सारी चीज़ें देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हो कि कंपनी का जो वेबसाइट है वहाँ पर इसके मेन चीज़ें मैं यहाँ पर होम पे लेके जाता हूँ और प्रोडक्ट तो मैंने देख लिए हैं और साथ में आपको बता दूँगा, ठीक है। तो ये कंपनी यहाँ पर आप देख सकते हो, जो भी यहाँ पर आपको इमेजेस नज़र आ रही है, तो एक्चुअली ये चीज़ है क्या, तो यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। ये ferro alloys are manganese silicon etcetera ये सब और स्टील मेकिंग, ये सब इसका मेन बिजनेस है। यहाँ पर आप देख सकते हो और यहाँ पर आपको सब देखने मिल जाएगा कि the company is the production of ferrosilicon, one of ferrosilicon one of the major raw ingredients है, और stainless steel and small quantities in the mild steel that is M S steel, while a mild steel it is use as a reductant in stainless steel it is a use as a grain refiner that enhances brightness. तो ये कंपनी का मेन ये बिजनेस है और the company has a plant located Byrnihat Meghalaya के अंदर near Guwahati with a production capacity around twenty one thousand M T approx of ferrosilicon annually. तो ये कंपनी बनाती है, फेरोसिलिकॉन बनाती है और ये यहाँ पर डिटेल्स दी गई है और इस टाइप के स्टील्स वगैरह भी बनाती है। मैग्नीज का भी ये सिलिकॉन मैग्नीज और अदर चीज़ें भी ये कंपनी का मेन बिजनेस है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें करके कंपनी कमा कितनी रही है ये सारी चीज़ें देखेंगे और ऐसे इनके कॉम्पिटिटर्स कौन है सेम बिजनेस में, ये भी चीज़ें हम देख लेते हैं। तो मैं आपको डायरेक्टली स्क्रीनर पे लेके चलता हूँ और स्क्रीनर पे यहाँ पर आपको देखने मिलेगा कि कंपनी का जो मार्केट कैपिटल है 500 करोड़ के अंदर की कंपनी 481 करोड़ की मार्केट कैपिटल वाली कंपनी है। फ़िलहाल अभी प्राइस काफ़ी सस्ता चल रहा है, 21 रुपीज़ का, 21.6 का अभी भाव चल रहा है यहाँ पर।
और इसने लो जो मारा था नौ दस रुपये के आसपास नाइन पॉइंट एट ज़ीरो और थर्टी एट का हाई मार चुका है। थर्टी एट के हाई से काफ़ी सस्ते भाव पे अभी भी मिल रहा है। ये डिविडेंड देती है, काफ़ी अच्छी बात है। कोई भी कंपनी अगर आपको साथ में फ्री में डिविडेंड भी आपको दे रही है तो वो प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है। ये आपको समझ आना चाहिए कि कोई भी कंपनी हो जो प्रॉफिट मेकिंग है वो ही मोस्ट ऑफ डिविडेंड पे करती है। लॉस मेकिंग कंपनी डिविडेंड नहीं पे कर पाती है, ठीक है। और फेस वैल्यू की बात करेंगे तो एक रुपये का फेस वैल्यू है, तो काफ़ी अभी फेस वैल्यू में कम के भाव पे है। और आर ओ ई और आर ओ सी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, रिटर्न काफ़ी अच्छा जनरेट कर रही है इसके कैपिटल एम्प्लॉयड पे, यानी इसका डेट कैपिटल इक्विटी कैपिटल दोनों मिला के ये अच्छा खासा रिटर्न जनरेट कर पा रही है। इसका मार्केट कैप का प्रॉपरली यूज़ करके कंपनी अच्छा यूज़ कर रही है इसका और अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉफिट जनरेट कर रही है और अर्निंग जनरेट कर रही है, ठीक है। और बुक वैल्यू भी सही है, अच्छा है, ठीक है। और नीचे हम इसके पॉजिटिव नेगेटिव चीज़ें भी देखेंगे और चार्ट अगर देखेंगे तो चार्ट में देखो एक साल में काफ़ी दस रुपये से काफ़ी ऊपर गया था और उसके बाद डाउन साइड भी आया था, तो दो तीन गुना एक साल के अंदर ये हो गया था, फिर से ये थोड़ा नीचे गिरावट इसमें देखने मिली। तीन साल की बात करेंगे तो चार्ट्स ऊपर की तरफ ही ये दो रुपये का शेयर यहाँ पर काफ़ी मल्टीबैगर रिटर्न दे चुका है। थर्टी एट का हो गया था तो काफ़ी मल्टीबैगर रिटर्न्स इसने दिए, फिर ये डाउन साइड थोड़ा सा करेक्ट हो गए हैं। पाँच साल की बात करेंगे तो पाँच साल में देखो ये शेयर यहाँ पर एक टाइम पे लगभग आठ साढ़े आठ रुपये का था, वहाँ से थोड़ा ऊपर गया, फिर डाउन साइड आया, फिर से एक यहाँ पर एक रुपये का भी भाव यहाँ पर आपको देखने मिला होगा, ठीक है, एक रुपये नब्बे पैसे का भी भाव आया था, फिर उसके बाद ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूवमेंट इसने दिखाई थी। दस साल की बात करेंगे तो देखो 2015 से है तो 10 साल कंप्लीट नहीं हुए कंपनी को, तो 2015 से लेके अभी तक छः सात साल के अंदर ही कंपनी ने अच्छा मूवमेंट दिया है, तो कंपनी को कंप्लीट 10 साल भी नहीं हुए, तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट ये दे चुका है। और ओनली ये कंपनी के अंदर प्रॉन्स ही मिल रहा है, यानी प्रॉज मिल रहा है। प्रॉज यानी क्या होता है कि ओनली पॉजिटिव चीज़ें ज़्यादा मिल रही है जो कंपनी के पॉजिटिव है। तो कंपनी रिड्यूस डेट है, कंपनी रिड्यूस डेट किया है, कंपनी ने कर्जा कम किया है, या कंपनी ऑलमोस्ट डेट फ्री है, तो कंपनी पर कर्जा कितना है ये भी मैं आपको दिखा दूंगा, या है या नहीं ये भी हम देखेंगे। और company is expected to give good quarter, quarter अच्छे इसके आ रहे हैं, यानी Results इसके क्वार्टरली काफ़ी अच्छे आ रहे हैं, तिमाही के नतीजे। और company has deliver good profit growth, साठ परसेंट के सालाना ग्रोथ के हिसाब से चल रही है, प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा है इसका, पाँच साल से काफ़ी अच्छा ग्रोथ है ये कंपनी के अंदर प्रॉफिट ग्रोथ में, तो ये भी चीज़ काफ़ी अच्छी है। और ये देखो ये पीयर कंपैरिजन में एंड में आती है, सबसे नीचे आती है। और ये इसके कंपैरिजन में ये सारी कंपनियां हैं, कोल इंडिया, वेदांता, एनएमडीसी, ये इसके कॉम्पिटिटर्स है और उनके साथ ये कम्पीट में है, लेकिन इसका मार्केट कैपिटल फ़िलहाल कम है, इस वजह से ये सबसे नीचे है, ठीक है। और अगर हम इसके क्वार्टरली Results की बात करेंगे तो क्वार्टरली Results देख लो तो जून क्वार्टर के Results थोड़े ख़राब, यहाँ पर thirty one thousand thirty one crore का यहाँ पर या थर्टी टू करोड़ का यहाँ पर कंपनी का सेल्स हुआ है। तेरह करोड़ से लेके कंपनी के सेल्स चल रहे थे और थर्टी एट या फिफ्टी वन या फिफ्टी फाइव सिक्सटी वन, तो कंटिन्यूसली यहाँ पर देखो कंटिन्यू बढ़ते गया, लेकिन इस बार जून क्वार्टर के थोड़े नतीजे ख़राब निकले हैं। और साथ में अगर हम देखेंगे इसके प्रॉफिट मार्जिन जो है पच्चीस या छब्बीस परसेंट के आसपास का प्रॉफिट मार्जिन कंपनी ले रही है, तो प्रॉफिट मार्जिन भी बहुत कंटिन्यू तीन महीना या तीन क्वार्टर काफ़ी अच्छा इसने Results बताए थे और प्रॉफिट मार्जिन भी अच्छा लिया था, ठीक है। और लेकिन यहाँ पर थोड़े ख़राब यहाँ पर सेल निकले हैं जून क्वार्टर के सिर्फ, और इस वजह से इसका जो नेट प्रॉफिट है वो घटा है इस बार। और अगर हम नीचे प्रॉफिट एंड लॉस की बात करेंगे तो प्रॉफिट एंड लॉस देखो दो हज़ार चौदह से लेके अभी तक कंपनी ने यहाँ पर सेल्स में अच्छा खासा यहाँ पर बढ़त देखने मिल रही है। कभी अप डाउन भी हुआ है तो मार्च दो हज़ार बीस में कम हुआ था, दो हज़ार सत्रह में भी थोड़ा कम हुआ था, तो अप एंड डाउन हुआ है, लेकिन फ़िलहाल अभी बढ़ता हुआ नज़र आया। दो हज़ार बाईस में, मार्च दो हज़ार बाईस में दो सौ सात करोड़ का कंपनी ने सेल किया और टीटीएम इसका अप्रैल के बाद देखो अभी भी अच्छा सेल चल रहा है, तो ये चीज़ अच्छी है, पॉजिटिव है। और साथ में यहाँ पर प्रॉफिट मार्जिन भी काफ़ी अच्छा चल रहा है अभी भी थर्टी सिक्स परसेंट का। और अगर हम इसके नीचे इंटरेस्ट पेमेंट की बात करेंगे तो देखो अभी एक करोड़ का इंटरेस्ट पेमेंट सालाना करती है, तो अच्छी बात है, कोई ज़्यादा लोन है नहीं कंपनी पर, और अदर इनकम भी थोड़ा कंपनी जनरेट कर लेती है। और नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट फिफ्टी सिक्स करोड़ का अभी फ़िलहाल चल रहा है, ये भी चीज़ अच्छी है। और साथ में यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने के बाद हमको ये नज़र आ रहा है कि कंपनी दो साल से अच्छा प्रॉफिट कर रही है, उससे पहले प्रॉफिट ज़्यादा नहीं कर रही थी। यहाँ पर आप देख सकते हो जस्ट ये दो साल में अच्छा खासा मोमेंटम इसने दिखाया है, उसके पहले प्रॉफिट काफ़ी सालाना कम था, तो अभी अच्छे मोमेंट में ये चल रही है कंपनी। और पाँच साल के हिसाब से कंपनी ने देखो इक्कीस परसेंट के रिटर्न दे चुकी है और तीन साल के हिसाब से नाइन्टी सेवन परसेंट और एक साल में एटी फाइव परसेंट, तो काफ़ी अच्छे रिटर्न्स इसने जस्ट पाँच साल या तीन साल एक साल में दे चुका है, तो ज़बरदस्त रिटर्न ये दे चुका है। और बैलेंस शीट की बात करेंगे तो बैलेंस शीट देख लो, इम्पोर्टेंट चीज़ है कि बैलेंस शीट किस तरीके का है। तो बैलेंस शीट यहाँ पर आपको देखने मिलेगा एक करोड़ का यहाँ पर कंपनी का कर्जा चल रहा है और बाकी रिजर्व में बहुत पैसा है, वन फिफ्टी थ्री करोड़ का कंपनी के पास रिजर्व पड़ा है। काफ़ी अच्छी बात है ये चीज़। और उसके बाद हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करेंगे तो शेयर होल्डिंग भी देख लो, प्रमोटर के पास सबसे ज़्यादा शेयर होल्डिंग है। फ़िलहाल यहाँ पर थोड़ी गिरावट हमको देखने मिली थी प्रमोटर होल्डिंग में, लेकिन उसके बाद अभी कांस्टेंट है और सेम है और ज़्यादा गिरावट नहीं है। और फॉरेन के इन्वेस्टर इसमें लगातार बढ़त करते जा रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। यहाँ पर आपको देखने मिलेगा कि यहाँ पर बाइंग हुई है और बाद में अगर हम देखेंगे कि पब्लिक ने थोड़ा बहुत माल बेचा है, तो ये चीज़ें यहाँ पर हमको देखने मिल रही है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अच्छा ही है। तो मेजॉरिटी चीज़ें कंपनी के अंदर अच्छी हमें नज़र आ रही है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग शेयर नज़र आ रहा है, फंडामेंटल अच्छे हैं और सभी चीज़ें यहाँ पर फ़िलहाल अच्छी नज़र आ रही है। तो फ़िलहाल ये कंपनी काफ़ी अच्छी मुझे तो लग रही है लॉन्ग टर्म या शॉर्ट टर्म के हिसाब से भी। अगर मैं यहाँ पर आपको ये कंपनी का मेरा डेटा क्या बता रहा है ये दिखा दूँ तो यहाँ पर मैंने जो निकाला हुआ है डेटा यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये पूरा मेरे प्रॉफिट एंड लॉस का डेटा है और उसमें यहाँ पर मैं कंपनी दिखा देता हूँ कि ये कंपनी का श्याम सेंचुरी का किस तरीके का बता रहा है मेरा डेटा। यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने श्याम डाला, ठीक है। तो श्याम सेंचुरी यहाँ पर आ गया है नाम और यहाँ पर पूरा डेटा रहता है जो मैं खुद भी स्टडी करते रहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो देखो यहाँ पर मेरा जो डेटा बता रहा है लगभग ये 43% अभी भी डाउन में मिल रहा है शेयर। तो डाउन के हिसाब से ये शेयर को बाय का यहाँ पर मेरे पास आ रहा है, रिकमेंडेशन आ रहा है। और अगर हम इसको पी वाइज देखेंगे तो भी इसको बाय का रिकमेंडेशन आ रहा है क्योंकि पी सस्ता है। ये पी का पी वाइज में लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखता हूँ और डाउन वाइज में शॉर्ट टर्म के हिसाब से देखता हूँ और यहाँ पर रिकवरी वाइज भी देखेगा तो यहाँ पर शॉर्ट टर्म के हिसाब से ही होता है। तो फ़िलहाल पी वाइज तो ये स्ट्रॉन्ग है लॉन्ग टर्म के हिसाब से और डाउन वाइज अगर देखेंगे अभी भी बाय बता रहा है क्योंकि ये 43% इसको रिकवर करके फिर से अच्छे मूवमेंट दिखाना पड़ेगा, तो यानी यहाँ से और भी डबल होने के चांसेस यहाँ पर मुझे लग रहे हैं। और उसके बाद ये सेल का अगर बता रहा है तो रिकवरी वाइज, क्योंकि अगर कोई शॉर्ट टर्म में है, अगर मैं भी शॉर्ट टर्म के लिए इसको लेके रखता तो अभी एक सौ बीस पच्चीस, एक सौ बीस परसेंट पर ज़रूर इसको निकाल देता। अगर लॉन्ग टर्म की सोच रखता हूँ तो इसको मैं रखता, ठीक है। तो लॉन्ग के लिए भी रख सकता हूँ और शॉर्ट के लिए भी रख सकता हूँ, लेकिन फ़िलहाल ये मेरे portfolio का शेयर नहीं है, जस्ट ये रिक्वेस्टेड वीडियो पे मैं ये बना रहा हूँ। इस वजह से जो भी है रियलिटी बता रहा हूँ कि ये स्टॉक मेरे पास अगर होता तो मैं इसको क्या करता, लेकिन अभी नहीं है। और जिसके पास भी होगा उनकी मर्ज़ी है कि उनको ये शेयर को ख़रीदना है, बाय करना है, क्या करना है, वो सारी चीज़ें उनका अपना डिसीज़न होना चाहिए। तो फ़िलहाल ये शेयर काफ़ी अच्छा है मेरे हिसाब से तो। और ये सारी चीज़ें इसकी अच्छी होने की वजह से, फंडामेंटल भी अच्छे होने की वजह से ये कंपनी को मैं अच्छा मानता हूँ। और यहाँ पर इसमें देख सकते हो ये हंड्रेड परसेंट फेरो एलॉयज़ बनाती है, तो काफ़ी अच्छा इसका बिज़नेस नज़र आ रहा है। अभी भी सस्ते भाव पे है, इस वजह से कंपनी अच्छा मूवमेंट दिखा सकती है आगे भी, और अभी भी बाइंग के रेंज में ये दिख रहा है। तो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी, वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.